Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही चटपटा, बहुत ही टेस्टी kachre Ka Achar. आप इसे देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना टेस्टी बना होगा और बहुत ही सुंदर सा ये kachre Ka Achar दिख भी रहा है। बहुत ही टेस्टी बनेगा, यकीन मानिए। अगर आपने इसे एक बार बनाया तो आप इसे हर बार खाना पसंद करेंगे, हर बार इसे बनाना पसंद करेंगे। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जो रेसिपी है वो भी बहुत ही सिंपल है, झटपट से बन जाता है kachre Ka Achar और इसे गलने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये फटाफट से तैयार भी हो जाता है। तो इसे देखिए कैसे बनाते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको रोज़ रोज़ नई नई वीडियो मिल सके। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला ही तैयार कर लेते हैं। तो एक प्लेट लीजिएगा, उसमें डालना है हमें दो छोटे चम्मच दाना मेथी और मैंने आधा बाउल लिया है सौंफ। सौंफ ज़्यादा लेंगे, सौंफ से बहुत ही अच्छा लगता है ये अचार। सौंफ ले ली है, राई ली है मैंने आधा बाउल, जीरा लिया है मैंने दो छोटे चम्मच। इसी के साथ सात से आठ ले ली है काली मिर्च। ये सूखा मसाला हमें लेना है और इसे मिक्सर जार में डाल के अच्छे से पाउडर इसका बना लेना है। दरदरा पाउडर बना के हम इसे तैयार कर लेंगे। तो मिक्सर जार में डाल दिया है और इसका पाउडर बना लिया है। एक बाउल के अंदर हम पाउडर को निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं पाउडर तैयार है। अब ये जो मसाला है मैंने आधा ही बनाया है आपको दिखाने के लिए, बाकी आधा जो सेम यही मसाला मैं सिलबट्टे पे बना के इसमें डाला है मैंने। तो सिलबट्टे पे बना हुआ ये मसाला पड़ा था तो इसी के अंदर मैं ऐड कर दे रही हूँ। सेम जो मसाला अभी आपको मैंने बताया है बस वो ही है ये दरदरा पिसा हुआ। नमक दो छोटे चम्मच, काला नमक डाला है मैंने एक छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे तीन छोटे चम्मच और फिर अदरक और लहसुन का पाउडर डाला है आधा आधा छोटा चम्मच। इसी के साथ आमचूर पाउडर डाल दिया है आधा छोटा चम्मच। अब इस मसाले को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। पाउडर वाले मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, मिर्च कम खाते हैं तो कम कर सकते हैं, नमक भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच ऑयल डाला है और अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। ऑयल डालने से काचरे के अंदर ये मसाला डालने में आसानी होगी ताकि हल्का चिपचिपा हो जाए। ऑयल डाल के तैयार करके साइड रख दिया है। अब मैंने काचरे पहले से धो के सुखा के तैयार कर लिए हैं। छोटे बड़े जैसे काचरे आपको मिल जाए आप वैसे ले लें। तो मैंने छोटे और बड़े दोनों ले लिए हैं। अब करना क्या है, काचरे पे इस तरह से हमें चार भागों में कट लगाना है। पहले कट लगा के दो तीन बीज निकाले और उसे टेस्ट करके देखें कि कई काचरे अंदर से कड़वे तो नहीं हैं, क्योंकि काचरे अक्सर कभी कड़वे भी निकल जाते हैं। अगर एक भी काचरा आपका कड़वा निकला तो मतलब देखिए आप अचार पूरा ख़राब हो सकता है। तो टेस्ट कर लिया है मैंने, टेस्ट करके इस तरह से कट लगा के इसे रखते जाना है ताकि काचरे हम भरने के लिए तैयार कर सकें। ऊपर से हल्का सा हटाए, इस तरह से चार भाग में इसे कट कर ले और फिर टेस्ट करके इसे देख ले। इस तरह से सारे काचरे को तैयार करके मैंने रख दिया है थाली के अंदर। फ्रेंड्स, आप मुझे ये भी कमेंट करके बताइएगा कि आपके यहाँ काचरे को क्या बोलते हैं। हमारे यहाँ तो इन्हें काचरे ही बोला जाता है, आपके यहाँ कुछ और नाम बोलते हैं तो वो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब जो मसाला हमने तैयार करके रखा है वो काचरे के अंदर इस तरह से हमें भरते जाना है। काचरे एक ही बार में हमने तैयार करके रख लिए हैं और मसाला भी तैयार था, तो एक एक काचरा उठाना है और दबा दबा के इसके अंदर अच्छे से हमें मसाला भर देना है। अब फ्रेंड्स, आप चाहे तो सारा मसाला सिलबट्टे पे बना के इसमें भर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी ये बनेगा, ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट आएगा। सिलबट्टा नहीं है तो आप इसे मिक्सर जार में भी पीस के मसाला बना सकते हैं, जैसे अभी हमने बनाया। पर मैं अक्सर सिलबट्टे पे बनाती हूँ तो वो ज़्यादा बहुत ही टेस्टी बनता है। अब जो हल्का मसाला बच गया है उसे साइड में रखेंगे और सारे काचरे भर के तैयार कर लिए हैं। अब मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। मैंने अभी इसमें सिर्फ़ और सिर्फ आधा बाउल ऑयल डाला है, मतलब पाँच बड़े चम्मच ऑयल डाल दिए हैं। एक बार धुएंदार जब गर्म हो जाए तो हल्का ठंडा करना है। दो छोटे चम्मच कलौंजी डाली है, एक छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है और हींग डाली है मैंने इसमें दो से तीन पिंच। जो मसाला बचा था वो भी इसमें डाल के मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब एक एक काचरे को उठाना है और इसके अंदर रखते जाना है। जब हम इसमें काचरे डालेंगे तो ऑयल सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा ही गर्म होगा, ज़्यादा नहीं। इसका टेम्परेचर हमारी उंगली सहन कर सके बस उतना ही गर्म हो, ज़्यादा गर्म में हमें काचरे नहीं छोड़ने हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। काचरे डालने के बाद अच्छे से इस तरह से एक बार इसे मिक्स कर देंगे, अच्छे से इसे हिला दे अच्छे से, फिर बिल्कुल इसे ठंडा कर लेना है, बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए। जब अच्छे से ये ठंडे हो जाए तो हमें इस तरह से इसे जार के अंदर भर देना है। मैंने इसे जार के अंदर भर दिया है। ठंडा होने के बाद अब जब मुझे अगर लगेगा इसमें ऑयल कम है तो मैं ऑयल वापस से गर्म करके ठंडा करके इसमें ऊपर तक भर दूंगी। अभी मैं नहीं भर रही हूँ क्योंकि हल्का ऑयल ये थोड़े से दो से चार घंटे में उठ के ऊपर तक आता है, तो अभी मैंने ऐसे ही इसे बंद करके रख दिया है। तो बहुत ही टेस्टी चटपटा सा अचार बन के तैयार हो चुका है काचरे का। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आपको ये अचार बहुत ही पसंद आने वाला है। तो अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप भी बना के एक बार इसे एंजॉय कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much friend.